भारतीय टीम ने साउथ अफ्रीका को दूसरे टेस्ट मैच में सात विकेट से हरा दिया है। भारतीय टीम पहला टेस्ट मैच हारी थी, उसके बाद लगा कहीं भारतीय टीम ये टेस्ट मैच भी हार कर सीरीज न हार जाए, लेकिन rohit sharma एंड कंपनी ने साउथ अफ्रीका को उन्हीं के विकेट पर, जो विकेट खेलने लायक नहीं था, जिस विकेट को एक तरीके से अगर भारत में होता तो घटिया कहा जाता, उस विकेट पर साउथ अफ्रीका को हरा दिया है। यानी भारत को हराने के लिए जो पिच खोदी गई थी उस पिच पर भारत जीत गया है, साउथ अफ्रीका को उनकी पिच पर हरा दिया गया है। केपटाउन में जब ये मुकाबला शुरू हुआ, साउथ अफ्रीका के कप्तान डीन एल्गर ने बड़े कॉन्फिडेंस के साथ भाई टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी का निर्णय किया। गेंद थी मोहम्मद सिराज के हाथ में, छह विकेट उन्होंने झटक कर साउथ अफ्रीका टीम को सिर्फ पचपन रनों पर ऑल आउट कर दिया। बल्लेबाजी भारत की आई, कंडीशन हमारी बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं थी, लेकिन हाँ एक वक्त पर एक सौ तिरपन पर चार विकेट भारत का स्कोर था। उसके बाद पूरी भारत की टीम बिना रन बनाए वहीं पर ऑल आउट हो गई। उसके बाद साउथ अफ्रीका ने भारत को लक्ष्य दिया मात्र उन्नासी रनों का, 79 बनाने थे, लेकिन काफ़ी मुश्किलात भारत को आई है। तीन विकेट उनके गिर गए। शुरुआत जरूर भारत ने अच्छी की, जायसवाल ने अच्छी बल्लेबाजी की शुरुआत में, rohit sharma ने भी उनका साथ दिया। बल्लेबाजी के लिए बड़ी मुश्किल पिच थी, बल्लेबाजी बिल्कुल आसान नहीं थी, रबाडा बिल्कुल टेस्ट ले रहे थे, लेकिन भारतीय बल्लेबाजों ने यह लक्ष्य हासिल कर लिया है। सबसे दिलचस्प चीज़ यहाँ पर यह होती है कि ये मुकाबला टेस्ट मैच है। पाँच दिन का टेस्ट मैच खत्म हो जाता है सिर्फ दूसरे दिन के दूसरे सेशन में। ये सवाल मयंक अग्रवाल ने भी उठाया। उन्होंने कहा कि अगर ये मान लीजिए भारत में टेस्ट मैच हो रहा होता तो क्या होता, पूरा वर्ल्ड मीडिया ये सवाल उठा देता कि भाई भारत के विकेट कैसे हैं, क्या ये टेस्ट मैच का विकेट है। लेकिन जिस तरीके से साउथ अफ्रीका का विकेट खेला है, दोनों ही टीमों को बल्लेबाजी करने में परेशानी आई है। अनइवन बाउंस था वहां पर, जब जानसन बॉलिंग कर रहे थे, bumrah bowling कर रहे थे, या फिर रबाडा ने भी जो गेंदें डाली हैं, अनप्लेबल डिलीवरीज थी, खेलना बड़ा मुश्किल था उन गेंदों को, बल्लेबाज परेशान नजर आए हैं। तो बल्लेबाजी के लिहाज से देखा जाए पिच बड़ी मुश्किल थी। कहते हैं कि जो टीम मुश्किल में अच्छा खेलती है वही टीम जीत की हकदार होती है। भारतीय टीम ने भी आज वही प्रदर्शन किया है। भारतीय टीम को इसके लिए बधाई भी दी जानी चाहिए कि भाई टफ कंडीशंस थी, आपके बल्लेबाज सर्वाइव नहीं कर पा रहे थे, लेकिन आपके गेंदबाजों ने बहुत हद तक आपको ये पूरा मुकाबला बना कर दिया और जो भी छोटा सा आपको लक्ष्य था वो लक्ष्य आपने हासिल कर लिया है। लेकिन यहाँ पर सवालों के घेरे में अभी भी बहुत सारे लोग रह जाते हैं, फिर चाहे वो जायसवाल हो, चाहे शुभमन गिल हो या फिर श्रेयस अय्यर हो, अभी भी ये सवाल मन में रहता है, क्या भारतीय टीम के ये खिलाड़ी सच में विदेश में खेलने के लायक हैं? क्या इनकी काबिलियत सिर्फ में विदेश में खेलने के लायक है या नहीं? क्योंकि अब तक इन्होंने प्रूव नहीं किया है। शुभमन गिल की बात कर लें, जब से नंबर तीन पर आए हैं बल्ला चलना बंद हो गया है। लेकिन यहाँ पर जो जीत मिली है भारतीय गेंदबाजों के दम पर मिली है। सिराज ने पहली इनिंग में छह विकेट लिए, दूसरी इनिंग में बुमराह ने आपको छह विकेट लेकर एक कंफर्टेबल विक्ट्री भारत को इस मुकाबले में दिला दी है। इस जीत के साथ ही साउथ अफ्रीका दौरे का अंत होता है। भारत ने टी ट्वेंटी जो सीरीज थी वो एक एक से ड्रॉ रही, वनडे सीरीज भारत ने जीती और टेस्ट सीरीज भी एक एक से ड्रॉ रही है। इसके बाद अब अफगानिस्तान सीरीज की बारी, उसका चयन अभी टीम का नहीं हुआ है, लेकिन साउथ अफ्रीका दौरे पर भारत की जीत के साथ एक एक से सीरीज ड्रॉ हो गई।